Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि आप सभी का डिमांड था कि MP work two and UPTGTPGT के लिए practice सेट कराएं, तो दोस्तों आज से मैं शुरू कर दी हूँ। एमपी वर्ग टू एग्ज़ाम अक्टूबर में होने की संभावना है एंड UPTGT का नवंबर दिसंबर में, लेकिन UPTGT का कोई कंफर्म डेट नहीं पता चल रहा है, नहीं एमपी वर्ग टू का, लेकिन एमपी वर्ग टू का जो एग्ज़ाम है अक्टूबर में होने की पूरी संभावना है। इसलिए आप ज़ोरों से तैयारी में लगे रहिए कि कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन हो जाए। तो दोस्तों मेरे साथ बने रहिए, डेली बेसिस पे मैं आपको अब वीडियो बिना डिले के रोज़ प्रैक्टिस कराऊंगी, बस मेरे साथ जुड़े रहिए। एंड इंग्लिश हिंदी दोनों में क्वेश्चन में लाई हूँ, जैसा कि कुछ लोगों का डिमांड था कि हिंदी इंग्लिश दोनों में लाइए, तो दोस्तों दोनों में मैं एक साथ प्रैक्टिस करा रही हूँ। जिसको हिंदी में प्रॉब्लम होगी वो इंग्लिश वर्जन, जिसको इंग्लिश में प्रॉब्लम होगी वो हिंदी वर्जन, दोनों से पढ़ सकता है। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। लगातार वीडियो अपलोड होंगे एंड आप थ्योरी सेशन पढ़ना चाहते हैं तो मैंने सभी थ्योरी सेशन एक एक टॉपिक को मैंने कवर कराया हुआ है। चैनल के Playlist में जाइए और सभी का अलग-अलग Playlist जरूर देखिए, और बहुत सारे practice सेट मैंने भी कराया हुआ है। तो चलते हैं आज के प्रैक्टिस की तरफ। क्वेश्चन नंबर वन है दोस्तों, शुरू से लास्ट तक वीडियो देखिएगा, एक एक क्वेश्चंस मैं छाट छाट के लाती हूँ एंड ये मत सोचिएगा कि ये क्वेश्चंस नहीं आएगा, ऐसा सोचने पर ही सिलेक्शन नहीं होता है। कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, कोई गारंटी नहीं है। तो आपको सभी चीज़ों की जानकारी रहेगी तभी आप किसी भी प्रकार का क्वेश्चन पूछा जाएगा आप आंसर दे पाएंगे। लेंदी क्वेश्चन भी पूछा जाता है दोस्तों तो वो कठिन नहीं होता है, लेंदी भले ही होता है। अगर आप पढ़े होते हैं सभी टॉपिक के बारे में अच्छे से तो उसको अच्छे से पढ़ के आप अनुमान लगा के अच्छे से आंसर दे सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है कि कौन सा पदार्थ है जो पाचन आरंभ करता है, विच सब्सटेंस इनिशिएट्स डाइजेशन। तो दोस्तों पाचन आरंभ करने की बात कर रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो पाचन का आरंभ होता है वह हमारे मुख में ही प्रारंभ हो जाता है। यानी मुख में किस चीज़ से पाचन होता है, हमारे मुख में कौन सी ग्रंथि होती है? दोस्तों हमारे मुख में लार ग्रंथि होती है, यानी सैलिवरी ग्लैंड्स। और सैलिवरी ग्लैंड्स जो है दोनों तरफ तीन जोड़ी लार ग्रंथि होती है। यदि जोड़ी भी पूछेगा तो तीन जोड़ी लार ग्रंथि होती है, और यदि संख्या में पूछेगा तो छह लार ग्रंथियां होती हैं। जोड़ों में तीन, दोनों तरफ तीन तीन दोनों जबड़ों की तरफ होती है।
Parotid gland, submandibular gland and sublingual gland. तो इससे टायलिन नामक एंजाइम निकलता है। तो लार ग्रंथि जो है एक तरल पारदर्शी क्षार युक्त पदार्थ होता है जिसमें निन्यानवे परसेंट, निन्यानवे पॉइंट टू परसेंट जल होता है। शेष जीरो पॉइंट एट परसेंट में सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम के बाइकार्बोनेट तथा कुछ मात्रा में म्यूसिन का एंजाइम रहते हैं। यानी दोस्तों लार में एंजाइम, म्यूकस यानी श्लेष्मा एंड जल, ये तीनों चीज़ें पाया जाता है, जिसमें से एंजाइम में दो एंजाइम निकलते हैं, एक टायलिन और दूसरा लाइसोजाइम। जो टायलिन एंजाइम होता है वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, यानी स्टार्च को माल्टोज में बदलता है, इसलिए टायलिन को सैलिवरी ग्लैंड्स या सैलिवरी एमाइलेज भी कहा जाता है। तो इस प्रकार जो है कौन सा पदार्थ है जो पाचन आरंभ करता है, तो हमारे मुख में पाचन का आरंभ होता है। तो इस प्रकार आपका राइट आंसर हो जाएगा लार ग्रंथि यानी कि सैलिवरी ग्लैंड। एंड लार ग्रंथि से एक और हार्मोन्स निकलता है लाइसोजाइम, जो भोज्य पदार्थों के साथ आए हुए हानिकारक जीवाणुओं को मारने का काम करता है। ये हमारे आंसू में, हमारे लार में, हमारे पसीने में पाया जाता है लाइसोजाइम एंजाइम। तो दोस्तों इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भोजन का पाचन आरंभ होता है हमारे मुख में, किसके द्वारा? लार ग्रंथि के द्वारा। और एंजाइम पूछेगा तो टायलिन नामक एंजाइम के द्वारा। क्या उन सब किस चीज़ का पाचन करता है? तो कार्बोहाइड्रेट का, यानी कि स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। यदि क्वेश्चन पूछेगा कि भोजन का पूर्ण पाचन या पूर्ण अवशोषण कहाँ पे होता है, तो छोटी आंत में होता है। तो याद रखिएगा दोस्तों, इस प्रकार जो है आप याद रखिएगा कि जो हमारे भोजन का पाचन होता है मुख से प्रारंभ होता है, अपूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है। लेकिन दोस्तों भोजन का अवशोषण जो है प्रारंभ हो जाता है ग्रहणी से ही, पूर्ण अवशोषण होता है छोटी आंत के बिलाई के द्वारा। याद रखिएगा जो औषधि और एल्कोहल का अवशोषण होता है वो हमारे अमाशय यानी स्टोमच में होता है, और पचे हुए भोज्य पदार्थों का पूर्ण अवशोषण होता है छोटी आंत में। एंड बड़ी आंत में किसका अवशोषण होता है? बड़ी आंत में जल तथा खनिज पदार्थों का अवशोषण, बड़ी आंत यानी कि लार्ज इंटेस्टाइन, जो जल तथा खनिज पदार्थों का अवशोषण करता है। पानी, नमक, ग्लूकोज को सोखता है जिससे कि शरीर में इसकी मात्रा संतुलित रहे। तो दोस्तों इस प्रकार आपने समझ गए होंगे। इस प्रकार मैं एक एक क्वेश्चंस के द्वारा कई क्वेश्चन हल आपको करवा दूंगी डिटेल में बताते हुए।
क्वेश्चन नंबर टू की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, ग्लूटस मैक्सिमस मांसपेशी स्थित है। Gluteus maximus muscles is located in. तो दोस्तों, जबकि आप सब लोग जानते हैं कि जो ग्लूटस मैक्सिमस मांसपेशी होती है वह कहाँ पे स्थित है, तो ग्लूटस मैक्सिमस मांसपेशी जो है वह हमारे कुल्हे में स्थित होती है। कहाँ पे स्थित है? कुल्हे में, यानी कि हिप में। जैसा कि आपके BPSC TRE 3 में पूछा हुआ था दोस्तों कि ग्लूटस मसल्स में सबसे छोटी मसल्स कौन है, ये पूछा था। तो दोस्तों याद रखिए, एक ग्लूटस मसल्स को तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन से? पहला है ग्लूटस मैक्सिमस, दूसरा है ग्लूटस मीडियस, तीसरा है ग्लूटस मिनिमस। जिसमें से आप जानते हैं कि ग्लूटस मैक्सिमस मसल्स जो है पूरे बॉडी की सबसे बड़ी मांसपेशी, लार्जेस्ट मसल्स है। बड़ी की बात कर रहे हैं दोस्तों, लंबी की नहीं, लंबी मसल्स है हमारी सार्टोरियस। तो यानी लॉन्गेस्ट और लार्जेस्ट दोनों में अंतर समझिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। लंबी मसल्स यानी लॉन्गेस्ट मसल्स पूछेगा हमारे बॉडी का तो सार्टोरियस, बड़ी मसल्स यानी लार्जेस्ट मसल्स पूछेगा तो ग्लूटस मैक्सिमस। लेकिन यहाँ पे क्या पूछा था BPSC TRE 3 में कि ग्लूटस मसल्स में सबसे छोटी कौन है, तो ये तीन जो ग्लूटस मसल्स होती हैं, gluteus maximus, gluteus medius, gluteus minimus, जिसमें से ग्लूटस मैक्सिमस आप जान ही रहे हैं कि बॉडी में सबसे बड़ी है तो ये बड़ी ही है, और ग्लूटस मिनिमस जो है कुल्हे की सबसे छोटी मसल्स होती है, और ग्लूटस मैक्सिमस जो है शरीर की सबसे बड़ी मसल्स। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री है दोस्तों कि निम्न में से कौन सा, यहाँ पे वास लिखा गया है दोस्तों, वसा होगा, ठीक है, इसमें कौन सा वसा में घुलनशील विटामिन नहीं है? Which of the following is not a fat soluble vitamin. तो विटामिन दो प्रकार का होता है, fat soluble and water soluble. जो वाटर सोल्यूबल यानी पानी में घुलनशील विटामिन होते हैं वो बी और सी होते हैं, बी, सी और एच, ये वाटर सोल्यूबल विटामिन होते हैं। उसके अलावा जो ए डी के ई डी ए, ठीक है, हमने बताया था सूत्र आपको के आई, सॉरी दोस्तों आई नहीं होता है, ठीक है, के ई डी ए, कीड़ा। ये सूत्र मैंने बताया हुआ था कि फैट सोल्यूबल विटामिन जो है के ई डी ए है और water soluble vitamin B, C और एच है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है which of the following is not a fat soluble vitamin. तो कौन इसमें फैट सोल्यूबल विटामिन नहीं है, नहीं है का पूछा है। तो यहाँ पे बी और सी जो है और एच वाटर सोल्यूबल होता है, तो यहाँ पे जो विटामिन बी है यह वाटर सोल्यूबल है, फैट सोल्यूबल नहीं है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर है दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन किस वर्ष हुआ था? In which year was the International Olympic Committee formed? तो दोस्तों इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी यानी आईओसी की जो स्थापना 23 जून अठारह सौ तिरानवे चौरा सॉरी दोस्तों तेईस जून अठारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? तेईस जून अठारह सौ चौरानवे। यहाँ पे अठारह सौ चौरानवे आपका राइट आंसर होगा। दोस्तों तेईस जून अठारह सौ चौरानवे को पेरिस के सरबोन नामक स्थान पर यह गठन किया गया था। आधुनिक ओलंपिक के पितामह कहे जाने वाले बैरन पियरे डी कुबर्टिन के द्वारा। इसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड है, लुसाने स्विट्जरलैंड। एंड दोस्तों वर्तमान अध्यक्ष है थॉमस बाक। एंड दोस्तों तेईस जून को अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का गठन हुआ, इसलिए प्रत्येक वर्ष तेईस जून को ओलंपिक दिवस मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। और ओलंपिक दिवस मनाने का प्रारंभ कब से हुआ? तो 23 जून 1948 को प्रथम ओलंपिक दिवस मनाया गया। और ओलंपिक दिवस मनाने का विचार किसने किया था, उनका श्रेय किसको जाता है? तो चेकोस्लोवाकिया के डॉक्टर जोसेफ ग्रूस को दिया जाता है। I hope कि आपको कई क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। तो दोस्तों इस प्रकार के आपके लिए फ्री में मेहनत कोई नहीं कर रहा है, तो पूरा वीडियो देखिए और शेयर भी कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा कि अन्य लोगों तक वीडियो पहुंच सके। एंड क्वेश्चन नंबर फाइव है कि प्रतियोगिता में विषम टीमों की संख्या होने पर ऊपरी अर्ध में बाई देने का सूत्र क्या होगा? तो what will be the formula for giving byes in the top half when there are odd number of teams in the tournament. जब टूर्नामेंट में विषम संख्या की टीमों की संख्या विषम हो यानी ऑड नंबर हो, तो ऊपर के हाफ में बाई देने का सूत्र क्या होगा? तो दोस्तों अगर सम संख्या होती है तो बाई देने का सूत्र होता है एन बी अपान टू, ऊपर नीचे दोनों में सेम सेम होता है। बट जब विषम संख्या यानी ऑड नंबर होता है तो ऊपर के हाफ में बाई देने का सूत्र होता है N B minus one upon two. क्या हो जाएगा? N B minus one upon two. N B का मतलब होता है नंबर ऑफ बाई, जो आपका बाई आएगा निकालने पर, बाई निकालने का सूत्र होता है next power of two minus N. जो बाई आप निकलेगा वो संख्या एन बी कहलाएगा, number of by upon number of by minus one upon two आपका होगा ऊपरी हाफ में, और निचले हाफ में होगा N B plus one upon two. I hope कि आपको समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, आहार में निम्न में से कौन सा तत्व अपोषक है? Which of the following elements in food is non nutritions? Very important question है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों फाइबर जो है यह नॉन न्यूट्रिशंस यानी अपोषक पदार्थ है। फाइबर जो है हमें ऊर्जा नहीं देता, बल्कि हमारे शरीर के लिए बहुत ज़रूरी होता है दोस्तों, क्योंकि फाइबर के बिना जो माइक्रो पोषक तत्व होते हैं यानी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड वसा, ये सही से काम नहीं कर पाते हैं। एंड इसमें जो कैल्शियम है दोस्तों, कैल्शियम जो है रक्त के स्कंदन में सहायक होता है, यानी रक्त के थक्का ब्लड क्लोटिंग में सहायक होता है। एंड मिनरल्स एंड विटामिन्स जो है हमारे शरीर को रोगों से रक्षा करते हैं एंड कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा को पचाने में मदद करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि शारीरिक तंदुरुस्ती की योग्यता है, यानी physical fitness is an ability to. जैसा कि दोस्तों इसका आप डेफिनेशन जानते हैं कि daily routine work without any fatigue, यानी डेली के कार्य को बिना थके आप संपन्न कर रहे हैं और आपातकाल की आवश्यकताओं के निपटने के लिए भी ऊर्जा आपके पास बचा होता है, उसे ही हम कहते हैं फिजिकल फिटनेस यानी शारीरिक तंदुरुस्ती। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दैनिक कार्य करना। क्या हो जाएगा? दैनिक कार्य करना, यानी कि रोजाना के कार्यों को उत्साह और सतर्कता से संपन्न करने के लिए एंड फुर्सत के समय के क्रियाकलापों और आपात समय की आवश्यकताओं से निपटने के लिए ऊर्जा बचाने की योग्यता ही फिजिकल फिटनेस कहलाता है। तो यहाँ पे परफॉर्म डेली टास्क यानी दैनिक कार्य करना आपका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर एट है, मिलर वॉल वाली परीक्षण संबंधित है, यानी Miller ball test is related to. तो दोस्तों ये किससे संबंधित है? तो मैंने आपको स्किल टेस्ट के अंतर्गत टेस्ट मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन में अच्छे ढंग से बताया हुआ है कि मिलर वॉल वाली टेस्ट जो है वह बैडमिंटन से संबंधित है। किससे संबंधित है? यह बैडमिंटन से संबंधित है, Miller ball volley test. And badminton से और है संबंधित जो है French Stelter badminton test and Lockhart McPherson badminton test. And volleyball से दोस्तों आ, मैंने सूत्र के साथ आपको ट्रिक के साथ बताया हुआ है। जितने भी स्किल टेस्ट है उसको देखने के लिए आप टेस्ट मेजरमेंट एंड इवैल्यूएशन के Playlist में जाइए, थ्योरी सेशन में डिटेल में मैंने बताया हुआ है ट्रिक के साथ, जो आपको आसानी से याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि ऑसिपिटल अस्थि कहाँ स्थित होती है? Where is the occipital bone located? जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं जो हमारी स्कल होती है उसमें उनतीस हड्डियाँ होती हैं, जिसमें क्रेनियल में जो हमारी मस्तिष्क होती है उसमें आठ हड्डियाँ होती हैं, चेहरे में चौदह होती है, कान में छः होती है, एक हायड बोन होता है। ये पूरे मिलाकर के खोपड़ी कहलाती हैं। जो गर्दन से ऊपर का जो भाग होता है उसमें उनतीस हड्डियाँ होती हैं, लेकिन जो हमारे क्रेनियल होती है, मस्तिष्क का भाग होता है, उसमें आठ हड्डियाँ होती हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा इन द स्कल, यानी खोपड़ी में क्रेनियल रहेगा तो क्रेनियल राइट होगा, खो स्कल रहेगा तो स्कल यहाँ पे राइट होगा। तो यहाँ पे आठ हड्डियाँ होती है क्रेनियल यानी कि मस्तिष्क में, जिसमें से सामने की हड्डी को हम फ्रंटल कहते हैं और बगल वाले हड्डी को दोनों को हम कहते हैं पेरिटल। कान के तरफ दोनों हड्डी होती हैं टेम्पोरल, और पीछे वाले हड्डी को हम कहते हैं ऑसिपिटल। तो यह हमारे खोपड़ी के पीछे स्थित होती है ऑसिपिटल, मस्तिष्क का पिछला भाग होता है। क्वेश्चन नंबर दस है कि माध्य से मानक विचलन अंकों की दूरी के आधार पर बनाए गए पैमाने यानी स्केल को कहते हैं। The scale based on the distance of the score from the mean is called. तो दोस्तों इसको कहा जाता है जेड स्केल। क्या कहा जाता है? Z scale. क्वेश्चन नंबर ग्यारह की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, शक्ति को बढ़ाने की प्रशिक्षण विधि कहलाती है। The training method is increase strength is called. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि चार ऑप्शन दिया हुआ है, अब इसमें से चारों को आप पहले देखिए। अगर यदि आपको कोई संकोच है या तो कोई कंफ्यूजन है तो पहले चारों ऑप्शन देखिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बैलिस्टिक विधि क्या है। यह फ्लेक्सिबिलिटी को ballistic, static, dynamic and PNF method, इस सभी मेथड जो हैं वो फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने की विधि है, तो ये गलत हो जाएगा आपका। And repetition and fartlek method, ये दोनों जो हैं सहनशीलता यानी कि एंड्योरेंस डेवलप करता है। बचा कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर बी। तो प्लायोमेट्रिक विधि जो होता है वो विस्फोटक क्षमता यानी विस्फोटक शक्ति को बढ़ाती है। तो यहाँ पे प्लायोमेट्रिक मेथड क्या हो जाएगा? इंक्रीज स्ट्रेंथ यानी कि स्ट्रेंथ को इंक्रीज करता है। क्वेश्चन नंबर बारह है कि हृदय मांसपेशी को कहते हैं। Heart heart muscles is called. दोस्तों हार्ट मसल्स को हम मायोकार्डियम कहते हैं। जैसे कि आप जानते हैं हृदय तीन मांसपेशी की परतों से बना होता है, पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम एंड एंडोकार्डियम। तो हृदय मांसपेशी को हम क्या कहते हैं? तो हृदय मांसपेशी को कहा जाता है मायोकार्डियम। यह कार्डियोमायोसाइट से बनी होती है। मायोकार्डियम हृदय के सभी चार कक्षों की दीवारों में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हमारी श्वसन प्रक्रिया का नियंत्रण केंद्र स्थित है। The control centre of respiratory process is located in. तो दोस्तों रेस्पिरेटरी प्रोसेस यानी हमारी श्वसन प्रक्रिया प्रक्रिया का जो नियंत्रण केंद्र होता है वह कौन सा होता है दोस्तों? तो हमारे श्वसन प्रक्रिया का नियंत्रण केंद्र होता है मेडुला ऑब्लांगेटा। दोस्तों जितने भी चाहे हृदय प्रक्रिया हो, श्वसन प्रक्रिया हो, blood circulation, respiratory system and heart rate, digestion and जठर मार्ग से स्रावित होने वाले पदार्थों के प्रेरक क्रियाओं का नियंत्रण, सभी चीज़ों का जो अनैच्छिक क्रिया होती है जो हमारे बस में नहीं है, वह सभी चीज़ें जो जैविक कार्य होती हैं, वाइटल फंक्शंस होती हैं, या हमारी इच्छाओं से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसे मेडुला ऑब्लांगेटा जो है नियंत्रित करता है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा medulla oblongata, option number D. Medulla oblongata जो है पोन्स, पेरोली तथा मेरुरज्जु के बीच स्थित होता है। यह हमारे पाचन तंत्र, आंत्र के क्रमानुकंचन गति, रक्त परिसंचरण, हृदय धड़कन, श्वसन क्रिया आदि सभी अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। यहाँ पे आप उसको बस समझ लीजिएगा, अनैच्छिक क्रिया जो प्रतिवर्ती क्रियाएं होती है जो बाह्य वातावरण पर आधारित होती है वो आपका मेरुरज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड्स नियंत्रित करता है। जैसे कि आग में हाथ डालने पर तुरंत बाहर आ जाना, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों कि उन्नीस सौ तिरालीस में हार्वर्ड हार्वर्ड स्टेप टेस्ट किसने विकसित किया था? तो who developed the Harvard step test in 1943? तो दोस्तों इसको ल्यूसिन ब्राहुआ ने उन्नीस सौ तिरालीस में कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस यानी हृदय मांसपेशी सहन क्षमता, हृदय फेफड़ों की सहन क्षमता मेजर करने के लिए किया गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, किस ओलंपिक में टॉर्च अनुष्ठान को प्रारंभ किया गया था? In which Olympic was the torch ceremony introduced? तो दोस्तों टॉर्च अनुष्ठान को 1936 बर्लिन ओलंपिक में शुरू किया गया था। यानी 1936 बर्लिन ओलंपिक मशाल को ओलंपिया से लेकर सभी महाद्वीपों से होते हुए ओलंपिक के आयोजन स्थल पर लाकर ज्वाला प्रज्वलित करने की शुरुआत हुआ था। मशाल दौड़ का प्रस्ताव को पारित किया था सबसे पहले कार्ल डाइम ने। लेकिन यदि क्वेश्चन ये आएगा कि सबसे पहले मशाल कब जलाया गया था, तो 1928 एम्स्टर्डम ओलंपिक हॉलैंड में ज्वाला स्टेडियम के मुख्य द्वार पर जलाई गई थी। पुनः अपनाया गया था 1932 में, बट प्रथम बार आधिकारिक तौर पर टॉर्च जलाया गया अनुष्ठान यानी मशाल जलाया गया 1936 बर्लिन ओलंपिक में, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 16 है कि कौन सा घटक परीक्षण की वस्तुनिष्ठ को प्रभावित नहीं करता? तो यहाँ पे कौन सा घटक परीक्षण की वस्तुनिष्ठता को प्रभावित नहीं करता? तो दोस्तों निर्णय की कसौटी, निष्पादित करने वालों का क्रम, यहाँ पे निर्णय की कसौटी प्रभावित करेगा, निष्पादित करने वालों का क्रम भी प्रभावित करेगा, मापने की प्रक्रिया का पर्यवेक्षण भी प्रभावित करेगा। तो which factor does not affect the objectivity of a test? तो ऑब्जेक्टिविटी को तीनों प्रभावित करेगा, बट परीक्षण की अवधि प्रभावित नहीं करेगा, ठीक है, ड्यूरेशन ऑफ द टेस्ट, क्योंकि किसी भी समय में आप उसको परीक्षण करेंगे परिणाम वही बताना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है कि प्रोप्रायोसेप्टिव न्यूरोमस्कुलर फैसिलिटेशन तकनीक संबंधित है। Proprioceptive neuromuscular facilitation technique is related to, यानी पीएनएफ मेथड किससे संबंधित है? तो आप जानते हैं दोस्तों ballistic, static, dynamic, PNF method, ये सभी चीज़ें फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन को डेवलप करने की विधियां हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि निम्न में से कौन सा हार्मोन पैंक्रियाज द्वारा निकाला जाता है? Which of the following hormone is secreted by pancreas? तो दोस्तों पैंक्रियाज से कौन सा हार्मोन निकलता है? तो पैंक्रियाज जो है लैंगरहैंस, जो हमारी ऐसी ग्रंथि है अग्नाशय, जो मिक्स्ड ग्लैंड है यानी मिश्रित ग्रंथि के अंतर्गत आती है, जो हार्मोन एंड एंजाइम दोनों स्रावित करती है। तो इसमें से जो कोष्ठिका यानी एसिनस कोशिकाएं होती हैं उससे एंजाइम बनाती है जो बाह्य स्राव का कार्य करती है। एंड जो लैंगरहैंस की दीपिका यानी कि दीपक कोशिकाएं होती हैं वो एंडोक्राइन सेल यानी कि हार्मोन स्रावित करती हैं जो अंतः स्राव का कार्य करती हैं, जो डायरेक्ट जाकर के रक्त में मिलती हैं। तो दोस्तों जो कौन कौन से हार्मोन होती हैं, तो लैंगरहैंस की दीपिकाओं से अग्नाशय से चार प्रकार की कोशिकाएं होती हैं, alpha, beta, delta and F कोशिका, जिसमें से अल्फा कोशिका से ग्लूकेगॉन हार्मोन उत्पन्न होता है। जो ग्लूकेगॉन हार्मोन जो है यकृत को यानी लीवर को उत्प्रेरित करके ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित करता है, यानी कि इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर बढ़ता है। एंड बीटा कोशिका से इंसुलिन नामक हार्मोन स्रावित होता है जो जल में घुलनशील होता है। इंसुलिन याद रखिएगा, इंसुलिन जल में घुलनशील होता है और जिंक प्रोटीन इसमें जो है काम करता है और रक्त में उपस्थित ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलता है। क्या करता है? और भोजन के पाचन में, ऑक्सीकरण में सहायता होता है, ऊर्जा बनाने में भी इंसुलिन सहायता करता है और इसके कारण रक्त में ग्लूकोज का स्तर कम हो जाता है। यदि इंसुलिन की कमी हो जाती है दोस्तों तो जो है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदल नहीं पाता है, जिससे ज़्यादा ग्लूकोज की मात्रा जो है वह हमारे रक्त में प्रवाहित होने लगता है, जिसे हम डायबिटीज या मधुमेह कहते हैं। तो जब इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में नहीं बदल पाता, जिसके कारण ग्लूकोज यानी शर्करा जो है रक्त में बहने लगता है, जिसे हम हाइपर ग्लाइसीमिया कहते हैं। और जब इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा हो जाती है तो ज़्यादा ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में बदलने लगता है, तो रक्त में ग्लूकोज की मात्रा कम हो जाती है, शर्करा कम हो जाता है, तो उसको हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं। दोनों चीज़ें आपको याद रखना है। और तीसरा कोशिका होता है डेल्टा कोशिका, जिससे सोमेटोस्टेटिन हार्मोन उत्पन्न होता है। यह क्या करता है, इंसुलिन और ग्लूकेगॉन दोनों के अधिक स्राव यानी कि दोनों को मेंटेन करके रखता है संतुलित अवस्था में। तो इस प्रकार इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, आप सभी को पता है, सभी ने राइट टिक लगा दिया होगा, तो इंसुलिन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, वीडियो लंबा हो जाएगा दोस्तों, लेकिन मैं इसलिए एक एक क्वेश्चन का अच्छे से एक्सप्लेन कर रही हूँ जिससे आप अच्छी तरीके से क्वेश्चंस को हल कर सके। यदि आपको यह कहना है कि केवल क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन का आंसर बताते जाइए, अगर आपका मन यही रहेगा तो मैं यही करूँगी। कमेंट में आप बता दीजिएगा, आप इतना एक्सप्लेन मत किया कीजिए तो नहीं करूँगी, केवल क्वेश्चन पढ़ूँगी, आंसर दूँगी, आगे बढ़ूँगी, ठीक है, जैसा आप लोगों का मन। लेकिन आपके हित में मैं जब कार्य कर रही हूँ तो आप इस बात को ज़रूर समझिए कि क्वेश्चन को डीपली समझना जरूर है, ज़रूरी है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारत सरकार की खेल विभाग ने भारतीय खेल प्राधिकरण का प्रस्ताव कब सर्वसम्मति से पास किया? When did the sport department of the government of India unanimously pass the proposal of the Indian Sports Authority? तो दोस्तों यहाँ पे स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया होगा, ठीक है, यानी कि भारतीय खेल प्राधिकरण को भारत सरकार ने सर्वसम्मति से कब पास किया? तो आप सभी को पता है कि स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया भारतीय खेल प्राधिकरण की स्थापना 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर बीस है कि खेलों के अतिरिक्त ऊर्जा सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? Who pronounced the excess energy, यानी सरप्लस एनर्जी यहाँ पे रहेगा, एक्सेस एनर्जी भी हो जाएगा। थ्योरी ऑफ गेम्स, तो किसने अतिरिक्त ऊर्जा ऊर्जा सिद्धांत का प्रतिपादन दिया था दोस्तों? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर। कौन दिया था? हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर। यानी कि अतिरिक्त शक्ति यानी अविशेष ऊर्जा का सिद्धांत, इसको थ्योरी ऑफ सरप्लस एनर्जी भी कहते हैं, इसको हर्बर्ट स्पेंसर और सीलर ने दिया था। एंड भविष्यदर्शी धारणा, पूर्वानुमानित धारणा जिसे हम एंटीसिपेटरी या प्री एक्सरसाइज थ्योरी कहते हैं, उसे कार्ल ग्रूस ने दिया था। इसको पूर्वाभास या तत्परता के नाम से भी जाना जाता है।
एंड मनोरंजनात्मक धारणा यानी कि रिक्रिएशनल थ्योरी दिया था Lord Kemps and W Patrick ने। एंड पुनः अवलोकन धारणा यानी पुनर्कथन पुनरावृत्ति की धारणा यानी रिकैपिचुलेटरी थ्योरी दिया था जी स्टेनली हॉल ने। यानी पुनः अवलोकन पुनर्कथन का मतलब है पुनः पूर्व पूर्व अनुभवों को पुनः अनुभव करना, ठीक है। एंड मनोविश्लेषण धारणा जिसे साइको एनालिटिक थ्योरी कहते हैं सिगमंड फ्रायड ने दिया था। एंड रेचन विरेचन धारणा जिसे मनोभावों का धारणा कैथेटिक थ्योरी कहते हैं उसको अरस्तु ने दिया था, इसको शुद्धिकरण की धारणा भी कहते हैं। एंड सामाजिक धारणा सोशल थ्योरी अरस्तु ने दिया था। खेल ही जीवन है धारणा यानी प्लेज लाइफ थ्योरी दिया था जॉन डेवी ने। एंड संज्ञानात्मक धारणा कॉग्निटिव थ्योरी दिया था जिम पियाजे ने। एंड सहज प्रवृत्ति इंस्टिंक्ट प्रैक्टिस थ्योरी दिया था विलियम मैकडूगल ने। एंड क्वेश्चन नंबर इक्कीस है दोस्तों कि तीन हजार मीटर स्टीपल चेज दौड़ में कितनी पानी बाधाएं पार करनी पड़ती हैं? How many water hurdles are the to be close crossed in a three thousand metre steeplechase race? तो दोस्तों स्टीपल चेज रेस जो है पानी बाधा दौड़ जिसे कहा जाता है, इसमें कुल पैंतीस बाधाएं होती हैं। कितनी होती हैं? कुल होती हैं पैंतीस बाधाएं, जिसमें से अट्ठाईस जो है होती हैं बाधा दौड़ प्लस सात जल कूदे, ठीक है। तो यहाँ पे जल कूदों की संख्या कितनी होगी? सात होगी। एंड इसमें बाधा की ऊंचाई zero point nine one metre होती है दोस्तों। एंड स्टीपल चेज तीन हज़ार मीटर के बारे में डिटेल में जाना है तो आप एथलेटिक वाले Playlist में जाइए, थ्योरी सेशन में सभी चीज़ें आपको डिटेल में मिल जाएंगी। क्वेश्चन नंबर बाईस है कि प्राथमिक उपचार का आकस्मिक स्थिति में सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है। The most important task of first aid in a emergency situation is. तो दोस्तों इमरजेंसी सिचुएशन आकस्मिक स्थिति में सबसे प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड का प्रयोग कार्य क्या होता है? यहाँ पे क्वेश्चन चारों पढ़ लेते हैं, देखते हैं। दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को चिकित्सा के पास ले जाना, नहीं दोस्तों ये गलत है। दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति का उपचार करना ये भी गलत है। दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को अस्पताल ले जाने के लिए परिवहन की व्यवस्था करना ये भी गलत है। दोस्तों ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा कि जो भी सुविधा उपलब्ध हो उसकी मदद से जीवन बचाना, यानी कि saving life with the help of Whatever facility is available, जो भी आपके पास फैसिलिटीज होगा अवेलेबल, उसी के द्वारा सबसे पहले जो उपचार किया जाता है डॉक्टर के पास ले जाने से पहले, उसी को हम कहते हैं प्राथमिक उपचार यानी फर्स्ट एड, जिसमें आप आर आई सी ई पद्धति का प्रयोग किया जाता है। राइस आर से होता है रेस्ट, आई से बर्फ का प्रयोग करना और सी से कंप्रेशन यानी दबाव डालना हृदय की ऊंचाई से ऊपर, एंड ई से एलिवेशन यानी हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। क्वेश्चन नंबर तेईस है, यदि सीखी जाने वाली है, सखी नहीं है दोस्तों, सीखी जाने वाली, ठीक है, यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक है, जैसे आप समझ सकते हैं, आप एक दो के बच्चे ही नहीं समझ पाएंगे, आप लोग तो ग्रेजुएट हैं। यदि सीखी जाने वाली नई निपुणता पहले से सीखी गई निपुणता से भिन्न है, यानी पहले से सीखी जाने वाले जो कार्य है, जो हम नया कार्य सीख रहे हैं उससे एकदम अलग है, तो इससे सीखने के स्थानांतरण को क्या कहेंगे? If the new skill to be learned is different from the skill already learned, then this transfer of learning is called. तो दोस्तों इसमें न तो धना वो सीखने में आपको सहायता करेगा, न तो बाधा ही उत्पन्न करेगा, तो इसमें क्या राइट आंसर हो जाएगा? शून्य स्थानांतरण, जीरो ट्रांसफर। जैसे कि सीखने का स्थानांतरण क्या है, पहले के सीखे हुए ज्ञान का या स्किल का प्रयोग हम दूसरे कार्य में सीखने में करते हैं तो उसे हम ट्रांसफर ऑफ लर्निंग कहा जाता है। तो जब कोई नया कार्य सीखने में जो पिछला कार्य होता है वो सहायता करता है तो उसे हम धनात्मक या पॉजिटिव ट्रांसफर कहते हैं। जब नया कार्य सीखने में पिछला कार्य बाधा उत्पन्न करता है तो उसे हम ऋणात्मक या नेगेटिव ट्रांसफर कहते हैं। और जब कोई नया कार्य सीखने में पुराना कार्य जो है न तो बाधा उत्पन्न करे न सहायता करे तो उसे हम शून्य या जीरो ट्रांसफर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, हृदय गति को परिभाषित किया गया है, heart rate is defined as, दोस्तों एज। तो दोस्तों जहाँ पे यहाँ पे चारों क्वेश्चन आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा तब राइट आंसर निकल के आएगा। यहाँ पे है volume of blood pumped by the heart in one minute, यानी कि एक मिनट में दिल से रक्त पंप की मात्रा। तो ये आप जानते हैं कि एक मिनट में हृदय से जो रक्त पंप की मात्रा होती है हम उसे कार्डियक आउटपुट कहते हैं। कार्डियक आउटपुट ज्ञात करने का सूत्र होता है स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम किसे कहते हैं कि हृदय के एक धड़कन में जितना रक्त शरीर की तरफ पंप किया जाता है उसे हम स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, जिसका मान होता है सत्तर एम एल और हार्ट रेट होता है प्रति मिनट बहत्तर। तो सत्तर गुणे बहत्तर यानी कि पाँच दशमलव जीरो चार लीटर जो होता है आपका प्रति मिनट रक्त जो है हृदय जो है रक्त पंप करता है, जिसे कार्डियक आउटपुट कहते हैं। तो ए वाला ऑप्शन आपका गलत हो जाएगा, ठीक है, नहीं होगा। तो यहाँ पे प्रति minute number of systolic contractions per minute, ये भी नहीं होगा, गलत हो जाएगा आपका।
यहाँ पे ठीक है, प्रति मिनट डायस्टोलिक संकुचन ये भी गलत होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? हार्ट रेट पूछा है तो एक मिनट में जितना हृदय धड़कता है उसे ही हम कहते हैं हार्ट रेट। तो प्रति मिनट दिल के संकुचन की संख्या, ठीक है, number of heart contraction per minute को हम क्या कहते हैं? हृदय गति यानी हार्ट रेट कहते हैं। यदि एक मिनट में दिल से रक्त पंप की मात्रा कहेगा तो कार्डियक आउटपुट। प्रति मिनट दिल के संकुचन की संख्या यानी कंट्रक्शन पर मिनट हार्ट कहेगा तब यहाँ पे हृदय गति यानी हार्ट रेट राइट होगा। ये दोनों में कंफ्यूजन मत होइएगा दोस्तों, कंफ्यूजन न रहे, पूरा क्लियर रहे तभी आपका एग्जाम निकलेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, श्वेत ग्रंथियां पाई जाती हैं, स्वेट ग्लैंड are found in. तो दोस्तों ये हमारे स्किन में पाई जाती है, ठीक है। श्वेत ग्रंथियां किस में पाई जाती हैं? हमारे स्किन में पाई जाती हैं श्वेत ग्रंथियां, ठीक है। तो ये श्वेत ग्रंथियां क्या करती हैं? श्वेत ग्रंथियां स्किन में पाई जाती हैं, लेकिन यह पैरों की तलुओं, हाथ की हथेलियों, बगल और कमर जैसे क्षेत्रों में अधिक पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि किनसियोलॉजी का मूल अर्थ है, the basic meaning of kinesiology. तो दोस्तों किनसियोलॉजी जो है वह किनसियोलॉजी ग्रीक भाषा यानी कि यूनानी भाषा के काइनेसिस एंड लोगोस शब्द से मिलकर बना है। काइनेसिस और लोगोस शब्द से मिलकर बना है। काइनेसिस शब्द का अर्थ होता है गति और लोगोस शब्द का अर्थ होता है अध्ययन करना, यानी गति का अध्ययन करना। तो यहाँ पे डायरेक्ट आंसर आपका हो जाएगा kinesiology is the science of movements. ठीक है, ज़्यादा पढ़ने की इसमें जरूरत नहीं है। Kinesiology is the science of movement, जो शाब्दिक अर्थ निकल के आता है वही आपका राइट आंसर हो जाएगा। किनसियोलॉजी गति विज्ञान है। किनसियोलॉजी क्या है? गति विज्ञान है। दोस्तों यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा गया था BPSC टी आई टू में कि किनसियोलॉजी की शुरुआत कब से माना जाता है। तो किनसियोलॉजी की शुरुआत 1960 के दशक की शुरुआत में माना जाता है। किनसियोलॉजी के पिता जो हैं अरस्तु हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, किस भोज्य पदार्थ में विटामिन बी नहीं पाया जाता है? तो which food item does not contain vitamin B. तो दोस्तों यहाँ पे फल में विटामिन बी नहीं पाया जाता है, अदरवाइज इन सभी में मटर, मांस, टमाटर, अनाज का में पाया जाता है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि संतुलन निर्भर करता है, बैलेंस डिपेंड्स ऑन। तो दोस्तों जैसा कि संतुलन यानी बैलेंस जो है किसे कहते हैं, डिफाइन करिए। जब किसी वस्तु पर कोई बल इस तरह कार्य करे कि वस्तु ना तो रेखीय गति करे और ना ही घूर्णन गति करे, उसे हम बैलेंस यानी संतुलन कहेंगे। बैलेंस जो संतुलन जो है चार चीज़ों पर निर्भर करता है। पहला है कि केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण बल, यानी कि केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण बल बिंदु यानी सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट, यानी संतुलन में तब तक रहेगा जब तक उसका सीजी पॉइंट जो है सेंट्रल ग्रेविटी पॉइंट आधार यानी बेस के ऊपर रहे, यानी सीजी पॉइंट जितना नीचे होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। जैसा कि जो महिलाओं का सीजी पॉइंट होता है पुरुषों से नीचे नीचे होता है, जो हमारे उसके हिप का चौड़ा आधार होता है, इसलिए एंड इसलिए महिलाएं जो है संतुलन वाली क्रियाएं पुरुषों से ज़्यादा अच्छे कर लेती हैं। दूसरा निर्भर करता है संतुलन आधार का आकार कैसा है, तो आधार जितना बड़ा और चौड़ा होगा संतुलन उतना ही अच्छा होगा। आधार चौड़ा होने से उसका सीजी पॉइंट शिफ्ट हो जाता है, जिससे गुरुत्वाकर्षण रेखा आधार पर ही बाहर रहता है, बाहर नहीं जाता। तीसरा होता है फिजियोलॉजिकल इफेक्ट। जैसा कि जानते हैं दोस्तों आप लोग कि कान में इंडोलिम्फ नाम का द्रव होता है, फ्लूइड होता है, जो संतुलन में सहायक होता है। यानी अपनी जगह से अगर इंडोलिम्फ हिल जाता है तो चक्कर आने लगता है। जैसा कि जो कान का दो कार्य होता है, एक सुनना, एक संतुलन स्थापित करना, ठीक है, तो एक इंडोलिम्फ भी संतुलन में सहायक होता है। चौथा होता है विजुअल तथा काइनेस्थेटिक सेंस, जो पेशियों पेशियों व तंतुओं में मौजूद होता है, यह अपने आप आती है। जैसे कि हमारा पैर कांच पर पड़ने वाला होता है तो उससे हम चटकी से पहले ही अपने पैर को हटा देते हैं, जिसे काइनेस्थेटिक सेंस कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, वस्तु के चौड़े आधार पर, ठीक है, संतुलन निर्भर करता है with base of the object, वस्तु के चौड़े आधार पर। क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि निम्न में से कौन सी बाह्य उत्प्रेरणा नहीं है? Which of the following is not an external motivation. तो दोस्तों यहाँ पे बाह्य अभिप्रेरणा यानी एक्सटर्नल मोटिवेशन कौन नहीं है, जो अंदर से हमारे निकलता है, अपने मन से जिस कार्य को इच्छा से करते हैं वो आंतरिक अभिप्रेरणा होता है। और दूसरे के दिखावे के चक्कर में दूसरे के लिए या बाह्य चीज़ों से उत्प्रेरित होकर जिस कार्य को हम करते हैं उसे बाह्य उत्प्रेरणा कहते हैं। यहाँ पे रिवार्ड यानी कि पुरस्कार, सजा यानी पनिशमेंट, प्रशंसा यानी कि प्रेज, ये सभी जो है बाह्य उत्प्रेरणा है, जबकि इच्छा यानी जो डिजायर है वो आंतरिक उत्प्रेरणा है।
वह आंतरिक उत्प्रेरणा है। यानी कि दोस्तों जब एथलीट बाहरी खिंचाव, आकर्षण, बल या इनाम आदि के कारण कोई गतिविधि शुरू करता है तो उसे बाह्य प्रेरणा कहते हैं। इसके अंतर्गत पुरस्कार, इनाम, सामाजिक सम्मान, रुतबा, नौकरी आदि सभी आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस है कि फ्रेंच नेसगॉल ने शारीरिक शिक्षा का प्रारंभ किस देश में कराया? In which country did French Nessgall introduced physical education? तो ये आपके शारीरिक शिक्षा का प्रारंभ फ्रेंच नेसगॉल ने कहाँ पे कराया? डेनमार्क में। इन्होंने दोस्तों कहाँ पे कराया? यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन कंफ्यूजिंग लग रहा है, एक बार देख लेते हैं दोस्तों कहाँ पे कराया फ्रेंच नेसगाल ने। राइट आंसर है दोस्तों डेनमार्क राइट है, ठीक है। इन्होंने जो है डेनमार्क में शिक्षा को सात से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए अनिवार्य कराया। इन्होंने प्रथम व्यक्ति है नेसगाल जिन्होंने आधुनिक शारीरिक शिक्षा की नींव डाली और सत्रह सौ निन्यानवे में कोपेनहेगन व्यायामशाला शिक्षण की स्थापना भी की और 1804 में जिम्नास्टिक शिक्षकों के प्रशिक्षण के लिए एक विद्यालय की स्थापना की थी। इन्होंने दो पुस्तक लिखे हैं, manual of gymnastic and gymnastic. Question number इकतीस है, सिगमंड फ्रायड जनक माने जाते हैं। Sigmund Freud is considered to the to be the father of, तो किसके जनक माने जाते हैं दोस्तों? ये मनोविश्लेषण धारणा यानी साइको एनालिटिक थ्योरी के जनक माने जाते हैं। साइको एनालिटिक थ्योरी, इन्होंने id ego super super ego मन को तीन भागों में बांटा है। चेतन मन जो वर्तमान से संबंधित है, अचेतन मन जो चेतना में नहीं होता, अधचेतन मन जो याद आते हुए भी याद नहीं आता। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है कि वैदिक काल की अवधि थी। The period of Vedic period was. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, इतिहास आपने पढ़ा हुआ होगा, हिस्ट्री, तो उसमें आपको वैदिक काल में को दो भागों में बांटा गया है। एक पूर्व वैदिक काल जिसे हम ऋग वैदिक काल कहते हैं और एक उत्तर वैदिक काल जिसे हम जो है उत्तर वैदिक काल, जिसमें और अन्य तीन वेद आ जाते हैं। तो जो पूर्व वैदिक काल ऋग्वैदिक काल होता है वो पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व होता था, होता है। एंड जो उत्तर वैदिक काल होता है वो एक हज़ार से छः सौ ईसा पूर्व होता है। तो यहाँ पे कोई ऑप्शन ऐसा नहीं दिया हुआ है, जबकि इसे माना गया है पच्चीस सौ से छः सौ, छः सौ, पच्चीस सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि परीक्षण, मापन एवं मूल्यांकन का परस्पर संबंध निम्नलिखित ढंग से है। Testing, measurement and evaluation are related to each other in the following manner. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, जो परीक्षण होता है वह मापन और मूल्यांकन का हिस्सा है, क्योंकि जब किसी चीज़ का परीक्षा होता है तब उसका हम मापन करते हैं, यानी कि उसको चेक करते हैं। जैसे आप परीक्षा देते हैं तो आपका परीक्षण हो गया, टेस्ट हो गया। उसके बाद जो कॉपी चेक होता है तो आपका मापन हो गया। उसके बाद कौन फर्स्ट स्थान पे आया, कौन किस स्थान पे आया, उसको हम मूल्यांकन कहते हैं। इसका मतलब कि हम सबसे पहले क्या करते हैं, परीक्षा देते हैं, यानी हमारा टेस्ट होता है, तब उसके बाद हम उसको चेक करते हैं, यानी मापन करते हैं। मापन हमेशा संख्या में आता है, संख्यात्मक आंकड़े में। फिर उसका हम एक आंकड़ा लगाते हैं, मूल्यांकन करते हैं, इवोल्यूशन करते हैं। यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। परीक्षण जो है वो मापन या मूल्यांकन का हिस्सा है। याद रखिएगा, ये इस प्रकार का क्वेश्चन जरूर पूछेगा। तो testing is part of measurement and evaluation. Question number चौंतीस है कि निम्नलिखित कारकों में से कौन सा प्रभाव समय सारणी पर पड़ता है। Which of the following factors affects the time table. तो टाइम टेबल बनाते समय आप देखेंगे कि विद्यार्थियों की संख्या कितनी है, number of students and available equipment यानी कि उपलब्ध उपकरण, मौसम के अनुसार वेदर कैसा है, ये सभी चीज़ें मैटर करता है, इफेक्ट करता है। तो ऑल ऑफ these यानी ये सभी आपके राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, हृदय एवं फेफड़े नियंत्रित किए जाते हैं। हार्ट एवं लंग्स आर कंट्रोलेड बाई। तो दोस्तों अभी जस्ट एक क्वेश्चन आया हुआ था इसी सेशन में कि हृदय और फेफड़े जितने भी जैविक क्रियाएं हैं, चाहे ब्लड सर्कुलेशन हो, डाइजेशन हो, हृदय धड़कन हो एंड श्वसन हो, ये सभी चीज़ें का नियंत्रण केंद्र होता है हमारा मेडुला ऑब्लांगेटा। कौन होता है? मेडुला ऑब्लांगेटा। यानी मेडुला ऑब्लांगेटा की संरचना हमारे दिमाग के मध्य भाग तथा नाड़ी तंतुओं तंतुओं से मिलकर मिलजुल कर बनी है। यह स्पाइनल कॉर्ड तथा दिमाग को जोड़ती है। यह दिमाग तथा स्पाइनल कॉर्ड के मध्य सूचनाओं को जारी रखता करता है। मेडुला में ऐसे केंद्र होते हैं जो हृदय तथा फेफड़ों को नियंत्रित करते हैं। जब मेडुला जख्मी हो जाता है तो मौत हो जाती है। दोस्तों मेडुला जो सिर के पिछले हिस्से में चोट नहीं लगना चाहिए, नहीं तो मौत हो जाती है और हृदय तथा फेफड़ों की धड़कन भी बंद हो जाती है। तो सिर के पीछे आप जैसे ही चोट करेंगे आदमी बेहोश हो जाता है। ज़्यादा चोट आ जाएगा तो हृदय धड़कन और हमारे श्वसन दोनों प्रभावित होंगे और आदमी की मृत्यु हो जाएगी। सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट होता है हमारे, जैसे कि ब्रेन के तीन भाग होते हैं, फ्रंट ब्रेन यानी कि जो front brain, mid brain and हिंड ब्रेन। तो अग्रभाग में हमारा सेरिब्रम यानी कि प्रमस्तिष्क और थैलेमस, हाइपोथैलेमस आता है, और मध्य भाग में कॉर्पोरा क्वाड्रिजेमिना और मिड हिंड ब्रेन यानी कि पश्च ब्रेन में सेरिबेलम और मेडुला ऑब्लांगेटा आता है। तो ये मेडुला ऑब्लांगेटा वेरी इंपॉर्टेंट है, हमारे गति यानी कि हमारे गति को संतुलित करता है, गति होती है हमारे सेरिबेलम के द्वारा। तो इसके बारे में, तंत्रिका तंत्र के बारे में डिटेल में जानना है तो आप एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के Playlist में थ्योरी सेशन में चले जाइए, पूरी डिटेल में बताया गया है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, निम्न में से कौन सा मालिश का भाग नहीं है? Which of the following is not a part of massage. तो दोस्तों जो मालिश होता है वो चार प्रकार का होता है। मालिश जो है, मसाज फ्रेंच शब्द है जिसका अर्थ है फ्रिक्शन ऑफ नीडिंग यानी गुथते हुए घर्षण करना। इसका प्रयोग जो है ये चार प्रकार के होते हैं, स्ट्रोकिंग, प्रेशर, परक्यूजन, सैकिंग, यानी कि सहलाना, दबाना, थपथपाना, झकझोरना। जिसमें से ये जो भाग है सैकिंग जो है दो प्रकार का होता है, एफिलरेज और स्ट्रोकिंग। जो प्रेशर होता है वो नीडिंग, पेट्रिसाज एंड फ्रिक्शन तीन प्रकार का होता है। जो परक्यूजन थपथपाना होता है जिसे हम टेपेटमेंट के नाम से भी जाना जाता है, थपथपाना जो है जो श्वसन थेरेपी भी इसको बोला जाता है, श्वसन थेरेपी में प्रयोग किया जाता है। जो हथेली द्वारा प्रयोग किया जाता है चार प्रकार का होता है, hacking, cupping, beat, beating and pounding. चौथा होता है सैकिंग यानी झकझोरना, जो पेशियों में ऐंठन होने पर होता किया जाता है। ये दो प्रकार का होता है, वाइब्रेशन एंड ये दो प्रकार का होता है, वाइब्रेशन और सैकिंग। तो दोस्तों ये थपथपाना से लिया गया है, तो यहाँ पे हैकिंग भी है, क्यूपिंग भी है, बीटिंग भी है, बट कैंपिंग जो है ये नहीं है। ऑप्शन नंबर सी राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, प्री क्वार्टर फाइनल में कुल टीमों या खिलाड़ियों की संख्या होती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, total number of team of players in pre quarter finals. तो उसमें सोलह खिलाड़ी प्री क्वार्टर फाइनल में होते हैं। तो प्री क्वार्टर फाइनल में खिलाड़ियों की संख्या कितनी होगी? सोलह होगी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, कौन सा ऊतक शरीर का संरक्षण करता है? Which tissue protects the body. Most important question है। जैसा कि आप जानते हैं जो टिश्यू यानी ऊतक होता है, समान रचना समान कार्य करने वाली कोशिकाओं के समूह को हम ऊतक यानी टिश्यू कहते हैं। चार प्रकार के होते हैं, एपिथेलियल टिश्यू यानी एडिपोज टिश्यू, इसे हम हिंदी में उपकला ऊतक कहते हैं। और दूसरा है कनेक्टिव टिश्यू यानी संयोजी ऊतक, तीसरा है मस्कुलर टिश्यू यानी पेशी ऊतक, चौथा है नर्वस टिश्यू यानी तंत्रिका ऊतक।
लेकिन इसमें कौन सा ऊतक शरीर का संरक्षण करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एपिथेलियम ऊतक, ऑप्शन नंबर ए, एपिथेलियम ऊतक। एपिथेलियम ऊतक मुख्यतः शरीर एवं अंतरांगों के लिए सुरक्षात्मक आवरण बनाता है। यह ऊतकों की कोशिकाओं को चोट, हानिकारक पदार्थों, बैक्टीरियल संक्रमण आदि से बचाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि अधिगम के अंतर्दृष्टि सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? Which propounded by insight theory of learning. दोस्तों इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग दिया था कोहलर ने, जिन्होंने चिंपैंजी पर प्रयोग किया था। ठीक है, थॉर्नडाइक ने ट्रायल एरर थ्योरी दिया है। पावलोव ने अनुकूलित अनुबंधित सिद्धांत यानी कि आपका शास्त्रीय संबंधित सिद्धांत दिया है, जिसमें कुत्ते पर प्रयोग किया है। एंड स्किनर ने सक्रिय अनुकूलित अनुक्रिया दिया हुआ है, जिन्होंने चूहे पर प्रयोग किया है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, एंडोमोर्फ में निम्न में से कौन सी विशेषता होती है? Endomorphs have which of the following characteristics. तो दोस्तों जैसा कि endomorphic, mesomorphic and ectomorphic body type को बांटा है शेल्डन ने, जिसमें से जो एंडोमोर्फिक बॉडी होता है वह मोटा, कोमल, बहुत खाने की प्रवृत्ति रखने वाला, आराम तलब, विनोद प्रिय, मिलनसार होता है, जो उन खेलों में ज़्यादा अच्छा होता है जिसका संबंध मुख्य रूप से ताकत यानी स्ट्रेंथ से होता है, जैसे पावर लिफ्टिंग, गोला फेंक, तस्तरी फेंक, सुमो कुश्ती आदि। और जो दोस्तों मेसोमॉर्फिक होता है, जिसे हम पेशी प्रधान संरचना, सुडौलकाय बॉडी, सोमेटोटोनिक भी कहते हैं, जो अस्थि पंजर पेशियाँ विकसित होती है, मजबूत शरीर होता है, यह साहसी, उत्साही, निडर, सशक्त, अधिकारपूर्ण प्रवृत्ति, कठिनाई में अधिक सक्रिय रहता है। यह ताकत, चपलता तथा चाल से संबंधित खेलों के लिए अच्छा होता है। तीसरा होता है अस्थि प्रधान संरचना यानी एक्टोमॉर्फिक बॉडी, जिसमें बोन डेंसिटी ज़्यादा होती है। एक्टोमॉर्फिक यह सेरिबो सेरेब्रोटोनिक भी इसे कहा जाता है। यह लंबा, दुबला, कमजोर, सुंदर शरीर वाला होता है और यह सहनशीलता या एंड्योरेंस एंड जिम्नास्टिक जैसे खेलों में अच्छा वर्चस्व बनाए रखते हैं। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर चालीस का आंसर क्या हो जाएगा? और इस चीज़ को इन्होंने शेल्डन ने अपनी पुस्तक वैरायटीज ऑफ टेम्परमेंट में तीन प्रकार के एंडोमॉर्फिक, मेसोमॉर्फिक, एक्टोमॉर्फिक व्यक्तित्व का पर्सनालिटी का जिक्र किया है। जो एंडोमॉर्फिक वाले व्यक्तित्व वाले गोल मटोल मोटे मुलायम शरीर वाले होते हैं, जो अपनी योग्यता का अधिक मूल्यांकन करते हैं। तो ये क्या करते हैं? अपनी योग्यता का अधिक मूल्यांकन करते हैं। एंडोमॉर्फिक राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि पेशी संस्थान पर व्यायाम का कौन सा प्रभाव नहीं है? Which of the following is not an effect of exercise on the muscular system. तो दोस्तों जब हम व्यायाम करते हैं तो पेशी संस्थान पर क्या प्रभाव पड़ता है? पेशियों के आकार बढ़ जाता है, उसमें प्रोटीन की जो संख्या होती है बढ़ जाती है, एंड ऑक्सीजन ग्रहण करने की जो हमारे जैसे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं में हीमोग्लोबिन होता है वो ऑक्सीजन को ग्रहण करके हमारे कोशिकाओं तक पहुंचाता है। उसी तरह हमारे मांसपेशियों में मायोग्लोबिन रहता है, जिसके कारण मांसपेशियों का रंग लाल दिखाई देता है। और मायोग्लोबिन जो है ऑक्सीजन को धारण करता है, ग्लाइकोजन को धारण करके रखता है, जो हम कार्य करते हैं तो उस समय हमें ऊर्जा देता है। तो दोस्तों पेशी संस्था में व्यायाम का क्या प्रभाव नहीं है यहाँ पर पूछा है। सबसे पहले हम देखेंगे क्या क्या प्रभाव है। तो प्रोटीन की मात्रा बढ़ेगी, ये राइट है, ठीक है, इंक्रीज प्रोटीन इनटेक। मायोग्लोबिन धारिता बढ़ेगी, ठीक है, ये भी राइट है। वसा रहित भार बढ़ेगा, सही बात है, भार बढ़ेगा लेकिन वसा रहित, ठीक है। Increase myoglobin capacity, increase the fat free mass, fat free mass बढ़ेगा दोस्तों। इन शरीर की वसा बढ़ना, इंक्रीज इन बॉडी फैट, ये बॉडी फैट नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो इस प्रकार क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट है। तो जब हम व्यायाम करेंगे तो मांसपेशी संस्थान पर प्रोटीन की मात्रा बढ़ेगी, मायोग्लोबिन की धारिता ही बढ़ेगी, वसा रहित भार बढ़ेगा, यानी फैट फ्री मांस इंक्रीज होगा, ठीक है। तो फैट युक्त मांस नहीं, तो शरीर की वसा बढ़ना ये गलत है, ये प्रभाव नहीं होगा, वसा नहीं बढ़ेगा, शरीर की फैट फ्री मांस बढ़ेगा, ठीक है, फैट फ्री वसा बढ़ेगा, वसा नहीं बढ़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, यह व्यायाम का प्रभाव नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस है आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, कि शरीर में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन है? The largest gland of the the largest gland in the human body. तो शरीर की सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड यानी कि ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत होती है दोस्तों। अगर सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि पूछेगा तो थायराइड हो जाएगा, सबसे बड़ी बड़ा अंग पूछेगा तो स्किन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में बयालीस क्वेश्चंस, बयालीस बयालीस क्वेश्चंस का सेशन रहेगा, जिसमें से आपके पैंतालीस छियालीस यानी पचास साठ वीडियोज एक महीना के अंदर अपलोड होंगे। आपकी परीक्षा तक सभी चीज़ें कंप्लीट करा दिया जाएगा, आप टेंशन न लीजिए, बस डेली बेसिस से मेरे साथ जुड़े रहिए। तो दोस्तों आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आया होगा। किसी भी क्वेश्चन में कंफ्यूजन होगा तो कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।